उन्ना में पड़े लिखे युबाओं के किस्मत डेरी फार्मिंग ने चमका दी है यह युबा डेरी फार्मिंग को अपना लाखों रुपे कमा रहे हैं यही बज़ा है कि इनकी काम्याभी को देखते हुए अन्य युबा भी हलकी के लोग भी अब इनकी डेरी फार्मिंग को देखने आ रहे हैं और अपना कारोबार शुरू करने की सोच रहे हैं हिमाचो परदे सरकार की बवीन योजनाओं का लाख उठा कर अनेकों किसानों को आए का अच्छा सादन मिल रहा है कड़ी मेहनत वो परदे सरकार की योजनाओं ने इनकीसानों की सफलता की रह दिखाई है जिसे आज युबा भर भी परबावित हो रहा है इजपुन निवासी यार बिंदर पाल वर्ष 2015 में डेरी फार्मिंग से जुड़े थी नवार्ड के तहट 5.22 लाग रुपे का रिन लिया जिस पर उन्होंने 35% सबसीड़ी प्रापत की और 1.35 लाग रुपे सबसीड़ी के तौर पर मिले आज याद बिंदर कड़ी मेहनत से प्रतिमाल लगवर अडाई लाग रुपे का दूद बेच गए है कृष्णा डेहरी नाम से उन्होंने 40 कनाल भूमी पर फार्म स्तापिक किया और उसके पास तो 27 गाएं वो बहसे हैं प्रति दिन में अपने इस डेहरी फार्म से लगवग सवा दो क्यूटर दूद बेच रहे हैं जैदा तरदूद की सप्लाई उन्हों शेहर में गरगर जाकर की जाती है यादबिंदर का कहना है कि डेहरी फार्मिंग का विपसाए बहुत ही अच्छा है लेकि मेहनत से ही सफलता प्रापत की जा सकती है उन्होंने कहा कि सरकार की यूजना और सबसीडी का लाब लेकर उनके परिवार को आये का अच्छा सादिन मिल गया है नबोर्ट से मिला लोन पे पूरा चुकता कर चुके हैं पाल ने बताया कि पशुपाली बिवा के अधिकारी उन्हें उनके काम से बरपूर सहाइता कर रहे हैं इसी तरह लोहर बड़ेटा के आजी कुमार चंदील भी आधुनिक डेरी फॉर्म का सिंचारल सफलता पुर्वक कर रहे हैं MBA फाइनस करने के बाद बर दिली में नौकरी करने लगे और एक बश्पूरब उन्होंने लोहर बड़ेटा में अपने गाम बापिस आकर डेरी फॉर्म खुला आज उनके डेरी फॉर्म में 11 बड़े तथा 8 चोटे पशू हैं रोजाना दूद का उतपादन एक क्विंटल है और सीजन आने पर उतपादन बढ़कर अड़ाई क्विंटल तक पहुंचाता है दूद की जायदा तर खपत उना में ही है और बाकी बचे हुए दूद को बेब बेर का कंपनी को बेचते हैं आज़े का कहना है कि भे दूद की प्रोसेसिंग में स्वें उतरना चाते हैं दूद की प्रोसेसिंग का अपना प्लान लगाकर भे लोगों को शुत दूद उपलब्द करवाना चाते हैं उन्होंने बताया कि फारम को आधनिक तरीके से डिजाइन किया गया है जिसमें पशुओं के बेहने से लेकर उनके खाने की जगा तक बिग्यानिक अधारपिल डिजाइन की गई है और इस काम में पशुपालन विबा के अधिकारियों ने उनकी बरपूर मदद की है आजवी कुमार चंदेल ने बताया कि डेरी फार्मिंग में अच्छा मुनाफ़ा है लेकिन युवाओं को इस काम में सयम रखने वो मेहनत करने की अवश्य किता है बेहा मेहनत कुछ भी हाशिल नहीं किया जा सकता है ब्रिस्ट पशू सिक्ष्ट का अधिकारी उनना डॉक्टर राकेश बट्टी ने कहा कि नावाट के तहट सरकार डेरी के लिए अधिक्तम 10 लाग रुपे तक का रिम परदान करती है जिसमें सामानिय वर्ग के लिए 25 परतिसत तथा S.C.S.D. के लिए 35 परतिसत सबसीडी उपलब्द करवाई जाती है उन्होंने कहा कि जिला उना में डेरी फारिमिन के लिए युवाओं का रुजान बढ़ा है और पड़ा लिखाई बर्ग भी पशुपालन के मादियम से जुड़ रहा है जोला जी में चोरों के होसले लगातार बुलंद है अब तक कि ये अग्याद चोर 20 दिन के अंदर जोला जी शहर में तीन गरों के ताले तोड़ कर यहां रखी नगदी वगेहनों परहाद साप कर चुके हैं चोरों की ताजा मामले जोला जी के बार नबर तीन का है जहां चोरों ने एक नेगी के गर को अपना निशाना बनाया है जानकारी के अंसार यहां अग्याद चोर गर को ताला तोड़ कर अंदर रखे टरंक वैसे 15,000 रुपे नगद इसके अलाबा एक चांदी की पाइल वो परिवार सहीत रह रहे हैं और शादियों में काम करते हैं उनका कहना है कि जब और उसकी पतनी गर में ताला लगाकर अपने अपने काम पर निकल गए तो इस बीच जब उसकी पतनी दोपहर एक बज़े के बाद गर आए तो उसने देखा कि गर के ताले टूटे पड़े हैं और अंदर रखा साया सामान इदर उदर फेका गया है उनका कहना है कि इसके बाद मामले की सुचना पुलिस को दी गई थाना परवारी मनहोर 24 साइथ ASI बलदेब अन्या पुलिस कर्मी चौरी की बारदात की सुचना मिलने के बाद मौके पर पहुँचे उन्होंने स्तितिका जायजा लिया और साथ ही पुलिस ने पीरित प्रवारव आसपास के लोगों के इस मसले को लेकर ब्यांदर्ज किये DSP तिलकराज ने मामले की पुस्टे की है अब तक जौला जी में चोर तीन गणों के ताले तोड़ चुके हैं इस कहलावा जौला जी बस्टेंड की बैसमेट में से एक बाइक चोरी कर चुके हैं इन मामलों में पुलिस ने चोरी हुई बाइक का मामला 12 गेंटे के बीतर ही सुल जा लिया था लेकिन छोरी की बादात के मामले में शामिल चोरों को पकड़ने में जोळा जी पुलिस अभी तक नाकाम शाविद हुई यहाजा जोला मिकी में अब तीसरी चोरी की बादात 20 दिन के अंदर बाद नमबर 3 में फिर सामने आई इसमें पहले चोरी जोला जी बार नमबर 2 में 14 अक्तुबर को हुई थी जहां चोरों ने गरीश के गर से 77,000 के गहने वो 20,000 नगर चुराए थे इसके बाद 19 को जोला जी बस टेंस्टी बाइक चोरी हुई थी जिसे पुलिस ने 12 गंटे के अंदर डूर निकाला था इसी 22 अक्तुबर को जोला जी बार नमबर 2 के एक गर में चोरों ने 35,000 रुपी नगर बो 70,000 रुपे के गहने चुराए थे